दोस्तों, धार्मिक नगरी वृंदावन में nidhivan एक अत्यंत पवित्र, रहस्यमयी धार्मिक स्थान है। मान्यता है कि nidhivan में भगवान श्री कृष्ण एवं श्री राधा आज भी अर्धरात्रि के बाद रास रचाते हैं। रास के बाद nidhivan परिसर में स्थापित रंग महल में शयन करते हैं। रंग महल में आज भी प्रसाद यानी कि माखन और मिश्री प्रतिदिन रखा जाता है। दोस्तों, बहुत से लोग nidhivan में होने वाली रासलीला और वहाँ पर होने वाले चमत्कारों को सिर्फ एक अंधविश्वास मानते हैं, लेकिन जो भी nidhivan में होने वाले चमत्कार के ऊपर भरोसा नहीं करते वो एक बार nidhivan जाकर इस वीडियो में बताए जाने वाली घटना के बारे में ज़रूर पूछें। मैं शत प्रतिशत दावा करती हूँ कि nidhivan को अंधविश्वास मानने वाले लोगों को वहाँ के चमत्कारों पर पूरा भरोसा हो जाएगा। तो दोस्तों, चलिए nidhivan में होने वाली इस सच्ची घटना के बारे में जानते हैं। और अगर आप भी श्री कृष्ण के भक्त हैं तो कमेंट सेक्शन में जय श्री कृष्ण लिखकर चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। दोस्तों, आपने nidhivan के बारे में बहुत सी कहानियाँ सुनी होंगी कि वहाँ पर रात में भगवान श्री कृष्ण राधा रानी और गोपियों के संग रासलीला करते हैं। और आपको ये भी पता होगा कि nidhivan के आसपास के रहने वाले लोगों ने अपने घरों की खिड़कियां बंद करवा रखी हैं ताकि रात में गलती से भी उन्हें nidhivan में होने वाली रासलीला ना दिखे। तो आज मैं इसी पर आधारित एक सच्ची घटना बताने जा रही हूँ। करुणा नाम की एक सोलह साल की लड़की nidhivan के बगल में ही अपने परिवार के साथ रहती थी। करुणा को nidhivan में होने वाली रासलीला के बारे में उसके माँ-बाप ने ही बताया था। करुणा पहले छोटी थी तो इन सब बातों पर इतना गौर नहीं करती थी, लेकिन जब वो सोलह साल की हुई तो उसे nidhivan के चमत्कार अंधविश्वास लगने लगे, क्योंकि उसने सिर्फ nidhivan के बारे में सुना था, कभी देखा नहीं था। उसके घर की जो खिड़कियां थी उसमें भी ताला लगा हुआ था। एक दिन उसने सोचा कि क्यों ना nidhivan में होने वाली गतिविधियों को अपनी आंखों से देखें, तभी उसको इस बात पर भरोसा होगा। एक दिन रात को उसके घर वाले सो गए तो करुणा ने उस खिड़की के ताले की चाबी ढूंढकर चुपके से ताले को खोलकर खिड़की खोल दी। खिड़की खोलने के बाद का जो नज़ारा था वो सब देखकर करुणा को यकीन नहीं हो रहा था कि आज के समय में भी ये सब संभव है। उसने देखा तो nidhivan के तुलसी के पेड़ धीरे-धीरे गोपियां बन रहे थे। कुछ ही देर में उस nidhivan में हजारों की संख्या में गोपियां दिखने लगी। उसे अपनी आंखों पर भरोसा नहीं हो रहा था। वो बड़े ही उत्सुकता के साथ nidhivan के दृश्य देख रही थी कि तभी उसे एक अद्भुत रोशनी दिखाई दी। वो रोशनी पूरे nidhivan में फैल गई थी। रोशनी इतनी तेज थी कि अब उसे कुछ दिखाई देना बंद हो गया था और कुछ ही देर में वो धीरे-धीरे शांत पड़ने लगी और बेहोश होकर वहीं पर गिर गई। सुबह उसके घर वालों ने करुणा को देखा तो सभी परेशान हो गए उस पर पानी डाला और उसको उठाने की कोशिश की। उसके घर वालों ने खुली हुई खिड़की देखकर समझ गए कि रात में इसने nidhivan का दृश्य देख लिया है। कुछ देर बाद करुणा को होश आया, लेकिन उसे कुछ दिखाई नहीं दे रहा था। डॉक्टर ने देखकर बताया कि उसकी आंखों की रोशनी जा चुकी है। दोस्तों, ये घटना पूरे nidhivan में फैल गई, इसीलिए उसके बाद से कोई गलती से भी और रात में nidhivan की तरफ की खिड़की दरवाजे नहीं खोलता। दोस्तों, इस घटना के बारे में आपका क्या कहना है कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं। वैसे तो हर कोई जब भी मंदिर जाता है तो दर्शन करने के बाद यहाँ परिक्रमा ज़रूर लगाता है, लेकिन वृंदावन में सिर्फ मंदिरों की ही नहीं बल्कि पूरे वृंदावन क्षेत्र की परिक्रमा लगाने का महत्व है। मान्यताओं के अनुसार भगवान श्री कृष्ण ने वृंदावन की पावन धरती पर अपनी लीलाएं की और उनके चरणों का राज आज भी वृंदावन में मौजूद है। ऐसे में दोस्तों, हम आज एक ऐसी घटना के बारे में बात करेंगे जब यमुना नदी में डूबते हुए बच्चे को बचाने चले आए भगवान श्री कृष्ण। जन्मास्टमी के दिन यमुना नदी के किनारे एक ऐसा चमत्कार हुआ कि वृंदावन के लोग उस चमत्कार को देखकर हैरान रह गए, क्योंकि वृंदावन के इतिहास में ऐसा चमत्कार आज तक देखने को नहीं मिला था। इस चमत्कार को देखकर आपके पैरों तले ज़मीन खिसक जाएगी। इस वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखिएगा। दोस्तों, अगर मन में सच्ची श्रद्धा हो तो वृंदावन में विराजमान बांके बिहारी जी हर किसी की सहायता करने आते हैं। ऐसा ही एक चमत्कार हुआ था वृंदावन के रहने वाले समीर जी के साथ। समीर जी बांके बिहारी जी के बहुत बड़े भक्त थे। वो हर रोज सुबह उठते ही तैयार होकर सबसे पहले बिहारी जी के मंदिर जाते, उसके बाद ही अन्न का दाना ग्रहण करते। समीर जी के माता पिता भी भगवान श्री कृष्ण के बहुत बड़े भक्त थे। ऐसे में उन्होंने अपने बेटे का नाम समीर रखा था। समीर जी का परिवार मथुरा में रहता है, जिसमें उनके माता पिता, उनकी पत्नी और एक पाँच साल की बेटी भी रहती है। समीर जी की मथुरा में एक फल की दुकान है, जिससे उनका और उनके परिवार का खर्च बहुत ही अच्छे से चल जाता है। समीर जी हर पर्व में अपनी पत्नी के साथ यमुना स्नान करने वृंदावन जरूर जाते थे। पहले तो यमुना में स्नान करते, फिर बिहारी जी के दर्शन कर वापस घर लौटते थे। हर बार की तरह समीर जी अपनी पत्नी के साथ वृंदावन के लिए निकल रहे थे, तभी उनकी पाँच साल की बेटी भी जिद करने लगी कि मुझे भी चलना है, लेकिन उसको बहुत समझाने के बाद भी वो नहीं मानी। तो समीर जी ने पत्नी से कहा कि चलो इसे भी ले चलते हैं, लेकिन इसका ध्यान रखना। फिर वो तीनों वृंदावन की यमुना नदी के किनारे पहुंच गए। समीर हर बार nidhivan के बगल में आरती घाट पर स्नान करता था, जहां पर यमुना जी की आरती हुआ करती थी। समीर जी ने पत्नी से कहा, तुम जाकर पहले स्नान कर लो, तब तक मैं बच्ची का ध्यान रखूंगा। उसकी पत्नी स्नान करके आती है। फिर समीर बोलता है, तुम इसका ध्यान रखो, अब मैं जा रहा हूँ। फिर समीर यमुना स्नान के लिए चला गया। उसके बाद उसकी पत्नी वहीं पर धूप बत्ती और दीपक जलाकर यमुना जी की पूजा करने लगी। इतने में उसकी पाँच साल की बेटी खेलते हुए यमुना नदी की तरफ चली गई।
उस वक्त समीर स्नान कर रहा था और उसकी पत्नी पूजा कर रही थी, इसीलिए दोनों का ध्यान उस बच्ची पर गया ही नहीं। वो बच्ची धीरे धीरे उस नदी में डूबने लगी। तभी उसकी पत्नी को रोने की आवाज़ आती है। जब वो पीछे मुड़कर देखती है तो वहाँ उसकी बच्ची नहीं होती। जब वो यमुना की तरफ देखती है तो घबरा जाती है, क्योंकि उसकी बच्ची काफ़ी आगे की तरफ डूब रही थी। समीर को भी तैरना नहीं आता था। तभी समीर और उसकी पत्नी भगवान श्री कृष्ण का नाम लेकर मदद के लिए चिल्लाने लगते हैं। फिर वहाँ पर एक ऐसा चमत्कार हुआ दोस्तों, जिसे देखकर सभी के होश उड़ गए। पलक झपकते ही वहाँ पर एक 16 साल का लड़का भागते हुए आता है और नदी में कूद जाता है। देखते ही देखते वो लड़का बच्ची को यमुना से बाहर ले आता है। उसकी माँ बच्ची को गले से लगाकर रोने लगती है। समीर की नज़र उस 16 साल के लड़के पर जाती है। तभी वो लड़का यमुना नदी के अंदर डुबकी लगाता है। समीर काफ़ी देर तक खड़े होकर उस लड़के का इंतज़ार करता है, लेकिन वो लड़का यमुना से बाहर आता ही नहीं। अब समीर समझ चुका था कि ये लड़का कोई साधारण लड़का नहीं था, वो स्वयं साक्षात बांके बिहारी जी थे जो मेरी बेटी को बचाने के लिए आए हुए थे। उसके बाद वो खुशी मन से बांके बिहारी के मंदिर जाते हैं और बांके बिहारी जी का धन्यवाद करते हैं। धीरे धीरे ये चमत्कारी घटना पूरे वृंदावन में फैल जाती है। सो ऐसे में प्यारे दोस्तों, आप इस घटना के बारे में क्या कहेंगे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताना। इसी के साथ आपको कुछ अन्य जानकारी भी देना चाहेंगे। दोस्तों, भव्यता से परिपूर्ण प्रेम मंदिर एक विशाल मंदिर है जिसे वर्ष 2001 में जगत गुरु श्री कृपालु जी महाराज द्वारा बनवाया गया था। ये मंदिर भगवान के प्रेम का मंदिर के रूप में जाना जाता है। यह भव्य धार्मिक स्थान राधा कृष्ण के साथ साथ सीताराम को भी समर्पित है। उत्तर प्रदेश के मथुरा जिले के पवित्र शहर वृंदावन में स्थित ये मंदिर पवित्रता और शांति से भरपूर है। इस मंदिर में आप रोजाना सुबह साढ़े आठ से दोपहर के बारह बजे के बीच जा सकते हैं या फिर शाम के साढ़े चार बजे से रात के साढ़े आठ बजे के बीच भी जा सकते हैं। सो प्रिय दर्शकों, आज की इस वीडियो में बस इतना ही। मुझे उम्मीद है कि इस वीडियो में बताई गई घटनाओं को सुनकर, इन किस्सों को सुनकर आपका विश्वास भी भगवान श्री कृष्ण के प्रति और भी ज़्यादा दृढ़ हो गया होगा। ऐसे में अगर आपका विश्वास और दृढ़ हो गया है, भक्तिमय हो गया है, तो आप दोस्तों कमेंट सेक्शन में राधे राधे ज़रूर लिखिएगा, वीडियो को लाइक करिएगा, शेयर करिएगा और इसी तरह की वीडियोस देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा। जल्दी मिलेंगे दोस्तों नई वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।